सबसे पहले मैं आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि पिछली हमारी जो रोड ट्रिप थी ओम पर्वत की, उसको आपने बहुत ज़्यादा सराहा और बहुत ज़्यादा सपोर्ट करा। बट अभी जो है हमें एक छोटा सा सपोर्ट आप लोगों से और चाहिए, जो कि है फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर करने का, क्योंकि अभी भी जितने लोग Ntt Cars देख रहे हैं उनमें से केवल 14% लोगों ने ही चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, बाकी जो है बिना सब्सक्राइब करे देखे जा रहे हैं। तो अगर आप भी उनमें से हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और अगर कर लिया है तो इस वीडियो को अगर आप लोग देख रहे हैं तो एक और सब्सक्राइबर आपने बढ़ाना है। सोच लीजिए अगर ढाई हज़ार लोग भी इस वीडियो को देखते हैं तो हमारे सीधे के सीधे जो सब्सक्राइबर हैं वो फिफ्टी थाउजेंड हो जाएंगे, अगर एक बंदा एक सब्सक्राइबर देता है। और अगर फिफ्टी थाउजेंड हो गए तो मैं आप लोगों से वादा कर रहा हूं कि नेक्स्ट रोड ट्रिप जो है मैं बहुत लंबी करने वाला हूं, पूरा इंडिया आपको घुमाऊंगा। जिस हिसाब से आपने प्यार दिया है मुझे भी काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिला है। तो अगली रोड ट्रिप होगी उत्तराखंड टू कन्याकुमारी, और वो भी पूरी राउंड ऐसे करके, ताकि पूरा इंडिया कवर हो जाए उत्तराखंड से। बस ऊपर का जो नॉर्थ वाला इलाका है वो छूट जाएगा, लेकिन उत्तराखंड से नीचे को जितने राज्य हैं वो सब हम घूमेंगे। तो बस करना कितना है, एक सब्सक्राइबर बढ़ाना है, एक बंदे ने फिफ्टी थाउजेंड कर लेने हैं। तो, तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और आज का वीडियो जो है ऑफ रोडिंग के दीवानों के लिए एक खुशखबरी लेके आया है, ठीक है। और खुशखबरी के साथ साथ कुछ लोगों के लिए जो है बुरी खबर भी है, बट खुशखबरी ये है कि जो jimny के प्राइसेस हैं वो दो लाख रुपए तक के गिर चुके हैं, ठीक है। जो बेस मॉडल पहले बारह लाख चौहत्तर हजार का आता था, आज की तारीख पे दस लाख चौहत्तर हजार का आ गया है। अब बुरी खबर किन के लिए है और धोखा भी है एक तरीके से मैं कह सकता हूं कि जिनने जो है गाड़ी पहले खरीद ली बारह लाख चौहत्तर हजार के प्राइस में, आज मारुति ने जो है अब इस गाड़ी की सेल नहीं हो रही थी इसलिए इसके प्राइजेस को घटा दिया इतना ज्यादा। तो जिन लोगों ने खरीद ली है उनको थोड़ा सा अफसोस तो हो रहा होगा, बट अफसोस करके क्या करना है। देखिए ये किस्मत की बात है, कभी प्राइजेस बढ़ते भी हैं, काफ़ी गाड़ियों में प्राइजेस बढ़ते भी हैं, तो हम उस समय भी जो है, अ, खुश होते हैं जब हम पहले खरीद लेते हैं कि हमारे पैसे बच गए। और वैसे ही अगर सेल्स नहीं हो रही है तो कंपनी ने जो है उस पर डिस्काउंट दे दिया, और इसमें कोई परेशान होने की बात नहीं है, क्योंकि आज के टाइम पे काफ़ी गाड़ियों पर डिस्काउंट मिल रहा है। जैसे थ्री डबल ओ की बात अगर मैं कर लूँ तो उसमें भी जो है एक डेढ़ लाख का डिस्काउंट आज की तारीख पे अवेलेबल है। तो अब सेल नहीं हो रही है तो गाड़ी के दाम गिरेंगे ही गिरेंगे, ठीक है। तो ये अच्छी बात है। अगर आप ऑफ रोडिंग के दीवाने हैं, आप सोच रहे थे कोई फोर बाई फोर गाड़ी लेने की, तो आप Maruti suzuki jimny में जा सकते हैं। बट यहाँ पर कोई कंफ्यूजन पैदा होता है कि थार लेनी चाहिए या फिर jimny लेनी चाहिए। देखिए इसको मैं एक ऐसे क्लेरिफाई कर सकता हूं। देखिए जैसे अभी हम लोग ओम पर्वत गए थे, ठीक है, मैं फ्रंट व्हील ड्राइव लेके गया था और टू व्हील ड्राइव लेके गया था, ठीक है, टू बाई फोर लेके गया था, तो कोई भी दिक्कत नहीं आई मुझे गाड़ी में, ठीक। क्योंकि देखिए आज के टाइम पे अधिकतर जगहों पे रोड हो चुकी है। क्या हमें हमारे लिए जो है फोर बाई फोर यूजफुल है? सबसे पहला सवाल तो ये होता है। jimny और थार तो बाद में सवाल उठेगा, सबसे पहला सवाल ये होता है क्या हमें फोर बाई फोर हमारे यूज की है, ठीक है। देखिए मैक्सिमम लोग जो है 4x4 जो खरीदते हैं बाद में वो उसका कभी यूज़ भी नहीं कर पाते हैं, फिर उनको ज़बरदस्ती खेतों में, कीचड़ में ज़बरदस्ती घुसानी पड़ती है जहाँ पर कोई रोड नहीं है, अपना 4x4 का फीचर जो है उसको टेस्ट करने के लिए, या फिर वो ज़बरदस्ती ऐसी जगहों पे गाड़ियों को लेके जाते हैं कि यार मेरी गाड़ी में 4x4 है तो इसको टेस्ट करता हूँ। इसके अलावा जो है जिन लोगों को सच में 4x4 चाहिए होता है वो लोग वो होते हैं जो हाई एल्टीट्यूड्स में रहते हैं, जैसे कि लद्दाख हो गया, ठीक है, या फिर जहां हम गए थे ओम पर्वत, अभी जो है वहां पर को बर्फ़ पड़ने लग जाएगी, तो उस टाइम पे जो है बर्फ़ में जब आपकी जो आइस है जो हार्ड हो जाती है, ठीक है, ब्लैक आइस भी कहते हैं जिसको, उस टाइम पे जो है टू व्हील ड्राइव काम नहीं करती, चाहे कोई हो, ठीक है, तो उस समय आपको प्रॉपर 4x4 ही चाहिए। अब क्वेश्चन जो मैं आपसे कह रहा हूं कि क्या आप यहां पे जाते हैं, ठीक है, नहीं जाते हैं, क्लियर। अगर आप सिटी में चल रहे हैं और सिटी में 4x4 गाड़ी लेके आप चल रहे हैं तो उसका क्या यूज है जब आपका कोई उसको वो 4x4 को आप इंगेज ही नहीं कर पा रहे हैं। तो ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है, क्या आपका यूज है, तभी जो है आप 4x4 गाड़ी लीजिए। सबसे पहली चीज तो मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। और अगर मान लीजिए कभी आप घूमने चले गए, और ये चीज होती भी है, जितने भी लोग इंस्टाग्राम पे रील बना रहे हैं, यूट्यूब में, वो साल में एक बार जा रहे हैं, ठीक है, और वो भी जो है इस 2-3 साल तक ही जाएंगे, तो मतलब उनकी ऐसी जगहों पर जहां पर प्रॉपर 4x4 का यूज है, वहां पर भी 90% लोगों की मैं बात कर रहा हूं, उनका यूज केवल 3 या 4 बार होने वाला है, ठीक है। कभी वो चले गए तो चले गए। तो उस टाइम पे जो है केवल एक ऐसी अलग से गाड़ी लेना, 15 से 20 लाख की एक अलग से गाड़ी लेके अपने घर में खड़ी कर लेना, और साल में एक बार जाने से अच्छा है कि आप उसको रेंट कर लीजिए, ठीक है। काफ़ी ऐसी रेंटल एजेंसीज हैं जहां पर से आप थार 4x4 अपने लिए रेंट कर सकते हैं और अपना काफ़ी लाखों रुपया आप बचा सकते हैं एक साल की एक ट्रिप के लिए, ठीक है। वो इंश्योर्ड भी रहती है, कोई दिक्कत भी नहीं है, अगर कोई उसमें कुछ हो भी जाए तो इंश्योरेंस रहता है, सारी चीज़ें रहती हैं। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप थार, अब jimny भी अवेलेबल हो जाएगी कुछ टाइम बाद ऐसी रेंटल साइट्स पे, तो वहाँ से आप गाड़ी को अपना रेंट कीजिए, सेल्फ ड्राइव कीजिए और लद्दाख स्पीति, विंटर स्पीति करना है, कुछ करना है, आराम से कीजिए और वापस आके गाड़ी का रेंट दीजिए, गाड़ी छोड़ आइए। थोड़ा बहुत पैसा आपका लग सकता है ज़्यादा रेंट पे, पर इतना नहीं लगेगा कि लाखों रुपए आपको इन्वेस्ट करने पड़ जाएं कि अपने 20 लाख रुपए लगाए, उसके बाद साल में एक ट्रिप मार रहे हैं उससे, और साल में एक बार आपका 4x4 का यूज हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ है, सबसे पहले अपने माइंड में इस चीज़ को क्लियर करना जरूरी है कि चाहिए क्या हमें। अब उसके बाद अगर चाहिए, ठीक है, अगर हम सोचते हैं कि हाँ हमें 4x4 गाड़ी चाहिए ही, हम ऐसी जगह पे ही रह रहे हैं, मान लीजिए हम लद्दाख पे रह रहे हैं, हम ओम पर्वत पे रह रहे हैं, ठीक है, हम स्पीति में रहते हैं, हम कश्मीर में रहते हैं, तो 4x4 में jimny ज़्यादा प्रैक्टिकल है इन कंपैरिजन ऑफ थार। जैसा मैंने अभी आपको बताया कि ये जो है स्लशी, जब कीचड़ हो जाए या फिर जब बर्फ जम जाए, ब्लैक आइस हो जाए, बहुत ही खतरनाक कंडीशन हो जाए, गाड़ियां टिक ना रही हो रोड पे बिल्कुल भी, ठीक है, फिसल रही हो इधर से उधर, उस टाइम पे ही 4x4 काम करता है, जब बर्फ जो है हार्ड हो जाती है। और उस टाइम पे एक चीज और होती है, क्या होती है, डीजल जम जाता है। क्लियर? तो डीजल थार भी वहां पर को फिर सुबह मॉर्निंग टाइम पे या टेम्परेचर लो है उस टाइम पे स्टार्ट होने में आपको दिक्कत कर सकती है। बट jimny एक टोटल प्रैक्टिकल ऑफ रोडर है, मतलब कि उसमें पेट्रोल आता है इंजन, ठीक है। एक सेल्फ में पूरी गाड़ी अगर बर्फ से ढकी होगी उसके बावजूद भी वो गाड़ी एक सेल्फ में स्टार्ट हो जाएगी। कितना ही लो टेम्परेचर हो गाड़ी आराम से जो है आपकी स्टार्ट हो जाएगी। बट डीजल गाड़ी पे आपके मन में रात को डाउट रहेगा कि यार टेम्परेचर इतना गिर गया, गाड़ी बर्फ से ढक चुकी है बिल्कुल, और अब क्या होगा, स्टार्ट होगी कि नहीं होगी, क्योंकि यही सबसे मेन कंडीशन है जहां पर को 4x4 use होता है। अदरवाइज जो है काफी यूट्यूबरों को आपने देख रखा हो खेतों में 4x4 test कर रहे हैं, सिंचाई हो रखी है खेतों में, खेत की भी <laughs> जो है लंका लगा रहे हैं, गाड़ी की भी लंका लगा रहे हैं, ठीक है। तो ऐ-, ऐसी स्थिति में जो है अगर ऐसा करना है तब तो ठीक है भैया, आप प्लेन्स में रहते हैं अपने खेत में को खुदा दिया, हरियाणा, हरियाणा में रहते हैं वहां पे कर लिया, ठीक है, या पंजाब में रहते हैं, तो इस तरीके से शोबाजी के लिए तो फिर उसकी कोई सीमा नहीं है। देखिए उसके लिए तो जीप रूबिकॉन से लेके आप पता नहीं क्या क्या ले सकते हैं, वहां पर को हम कोई भी बात नहीं करेंगे। लेकिन एक आम आदमी के लिए जो है प्रैक्टिकल क्या है, प्रैक्टिकल jimny है इन कंपैरिजन ऑफ थार, अगर आपको शोशेबाजी नहीं करनी है डीजल थार से, ठीक है, क्योंकि पेट्रोल थार में कोई बहुत ज़्यादा मजा नहीं है, ठीक है। और jimny thar, jimny जो है आपकी गाड़ी कहीं पर भी आराम से जाएगी, सबसे अच्छी बात है, ऊपर से अफोर्डेबल प्राइस में आ चुकी है, ठीक है। बात करते हैं जेटा जो इसका मैनुअल है वो 1274 का आता था, दिसंबर में जो है अब इसके प्राइस हो चुके हैं 10,74,000। जेटा ऑटोमेटिक जो है वो भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है, टॉर्क कन्वर्टर के साथ है, 1394 का आता था, करीब 14 लाख रुपए का एक शोरूम था इसका, अब जो है 1194 का हो गया, 2 लाख का डिस्काउंट जो है यहाँ पर को कंपनी ऑफर कर रही है। उसके बाद अल्फा से ऊपर जितने मॉडल है उन सब में एक एक लाख का है, तो लोअर वेरिएंट लेने में ही ज़्यादा समझदारी है। जो लोअर वेरिएंट है उनके प्राइस जो है काफ़ी कम कर दिए हैं कंपनी ने। और अगर ऑफ रोडर है तो उसमें फीचर का करना क्या है यार, मतलब जो ऊपर के मॉडल है वो लेके करोगे भी क्या। तो अल्फा ऑटोमेटिक जो है आपके पास है 1489 का आता था, अब जो है 1389 का आएगा। और अल्फा ऑटोमेटिक डुअल टोन जो था वो पंद्रह पाँच हज़ार का आता था, पंद्रह लाख पाँच हज़ार का, अब चौदह लाख पाँच हज़ार का आएगा। तो समझदारी बता दी मैंने किसमें है, jimny या थार, और उससे भी ज़्यादा समझदारी किसमें है, नॉर्मल गाड़ी लेने में है भाई साहब, हर जगह पहुंच जाती है, क्योंकि आज के टाइम पे अधिकतर जगहों पे रोड पहुंच चुकी है। उसके अलावा जो है रोड से भी जो है मतलब वही कहते हैं जिसको प्रॉपर ऑफ रोडर, पहाड़ों पे चढ़ाओ, खेतों में कुदाओ, ठीक है, इंस्टाग्राम पे रील बनाओ, यूट्यूब पे शॉर्ट्स बनाओ, तो फिर उसके लिए कोई भी सीमा नहीं है, आप कुछ भी ले सकते हैं। और इसी के साथ इस वीडियो को एंड करता हूँ, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, keep blessed, bye bye.